mooli ke parathe बनाने के लिए ना तो आपको आटा गूंदना है, ना ही रोटी को बेलना होगा। आज हम बनाएंगे बिना बेले और बिना आटा गूंदे मूली के बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार पराठे। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, तो वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। mooli ke parathe बनाने के लिए हमें यहाँ पे मूली लेनी है। मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ की मूली ली है। सर्दियों में मूली बहुत ही अच्छी आती हैं और गर्मा गर्म mooli ke parathe भी बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो यहाँ पे सबसे पहले मूली के पत्तों को अलग करके इनका हमें छिलका उतारना होगा। तो इनका जो छिलका है वो हम पील कर लेते हैं पीलर से। अच्छे से मूली का छिलका निकाल लें। सभी मूली का हमें छिलका निकालना होगा और इसके बाद इन्हें अच्छे से धो लेना होगा। ये देखिए, अच्छे से मूली का छिलका निकाल लिया। इन्हें अच्छे से वॉश करके फिर हम इसे घिसना शुरू करते हैं। इन्हें आपको कद्दूकस कर लेना होगा। तो इस तरीके से आप कद्दूकस कर लें सारी मूली को। कद्दूकस करने के बाद हम क्या करते हैं, मूली का पानी हम निकालते हैं। पर इस रेसिपी में ऐसा नहीं करना है, आपको मूली का पानी वगैरह निकालने की ज़रूरत नहीं है निचोड़ के, इसका पानी भी हम इस्तेमाल करेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं आगे के प्रोसेस में। हमें यहाँ पे लेनी है एक गैस पर कढ़ाई और इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देना है। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करें। फिर इसमें जीरा डाल देंगे आधा छोटा चम्मच और हल्की सी हींग डाल देते हैं। मूली के पराठों में हींग का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इन्हें हल्का सा भुनने देते हैं। फिर इसमें प्याज डाल देते हैं। तो छोटे साइज़ की प्याज डाल दें इसमें। इसी के साथ इसमें हरी मिर्ची डाल देते हैं। अगर आपको तीखा नहीं खाना है तो आप इसे स्किप कर दें या मिर्ची को अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं बाद में। तो पहले इन्हें हम हल्का सा भून देते हैं। हल्का सा प्याज को हमें कैरेमलाइज़ करना है। इसके बाद हम इसमें मूली डाल देते हैं। पानी के साथ ही आप मूली को ऐसे डाल दें, पानी का भी स्वाद आएगा पराठों में, तो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा कुछ भी। तो सारे ये जो मूली है जो भी हमने घिसा था वो डाल दिया हमने। फिर इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। ऐसे चलाते हुए आपको इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि मूली जो है ड्राई नहीं हो जाए। फिर इसमें आपको नमक भी डाल देना है इस टाइम पे, बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रॉन्ग नमक नहीं डालना है। इसी के साथ डाल देते हैं इसमें थोड़े से सफ़ेद वाले तिल। ये सीसम सीड्स हैं जो कि ऑप्शनल है पूरी तरह से, आप चाहें तो डालें नहीं तो स्किप कर दें। इनसे थोड़ा सा टेक्सचर अच्छा आता है, एक हिट सा आता है अलग सा, तो खाने में अच्छा लगता है। तो जितना भी हमारा ये मिक्स है ये देखिए अच्छे से ड्राई हो गया है कम्प्लीटली। इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, गैस को हम बंद कर देते हैं। इससे ज़्यादा अगर पकाते हैं तो मूली का जो फ्लेवर है वो निकल जाएगा। तो बस इतना ही पकाना है और इसे हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने का थोड़ा वेट करते हैं। तो गैस को ऑफ कर दें। इधर हम एक बोल में डाल देते हैं दो कप जितना गेहूं का आटा। आप ये पराठे चाहें तो किसी भी आटे से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। अब आटे को आपको गूंदना नहीं है, आटे में आपको डाल देना है ये जो हमारा मूली का मिक्स है। तो सारा ही आपको ये तड़का वाला जो मूली है वो डाल देना है।
इसके बाद आपको इसमें पानी डालना होगा। उससे पहले हम इसमें धनिया डाल देते हैं और नमक भी डालेंगे थोड़ा सा। तो धनिया और नमक इस टाइम पे भी डाल देंगे। ध्यान रखें हमने नमक पहले भी इस्तेमाल किया है, फिर आपको पानी डालते रहना है ज़रूरत के हिसाब से और इसका जो घोल है वो तैयार कर लेना है। घोल काफ़ी थिक होने वाला है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए घोल हमारा इस तरीके का रहेगा, ये बहुत ज़्यादा थिक है और इसमें जो मूली का मिक्स है वो भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये आपको दरदरा सा दिखाई दे रहा है, रेशे रेशे जैसा। तो यहाँ पे ये जो हमारा मूली के पराठों का मिक्स है वो तैयार हो गया। अब फटाफट से पराठे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटे पैन का इस्तेमाल करा है। इसमें हम ऑयल या घी डालेंगे पराठों को बनाने के लिए। अच्छे से घी को स्प्रेड कर दें। इसके बाद ये पराठे डाल देते हैं, यानी कि आटा डाल देते हैं। तो इस तरीके से आपको Liquid Dough के पराठे तैयार करने हैं। ये देखिए इस तरीके से आपको फैला देना है थोड़ा सा, ये खुद से नहीं फैलेंगे, आपको फैलाना होगा। तो अच्छे से हमने गोल सा पराठे का शेप दे दिया है। जब भी आप Liquid Dough डालें पैन में तो आपको लो रखना है गैस को, ज़्यादा पैन गर्म नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखिए अच्छे से इसे हमें करारा करना होगा, दोनों तरफ से सेकना होगा। जब ऊपर से ड्राई हो जाए तभी आपको इन्हें पलटना है और दोनों तरफ से दबाते हुए, प्रेस करते हुए अच्छे से सेक लेना है। ये Liquid Dough का पराठा है तो आपको इसे अच्छे से सेकना होगा, थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन ये अच्छे से सिक जाएगा। इसके बाद हम वापस से ऐसे ही पराठे बना लेते हैं। ये देखिए पराठे एकदम गोल बन रहे हैं छोटे पैन की वजह से। आप चाहें तो तवे पे भी बना सकते हैं, लेकिन पैन में थोड़ा सा कन्वीनियंट हो जाता है। और यहाँ पे मेरे चार पराठे बनके तैयार हो गए हैं। इतने घोल में कम से कम सात आठ पराठे बन जाएंगे आराम से। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये mooli ke parathe खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं।